Hello everyone, welcome back to our channel Quest for Knowledge. तो आज हम क्लास ट्वेल्व के आधुनिक कविता भाग से हो गई है पीर पर्वत सी कविता पढ़ने जा रहे हैं, जो कि गज़ल संग्रह से ली गई है। इसके कवि दुष्यंत कुमार है। कवि परिचय पढ़ते हैं। कवि, गीतकार, उपन्यासकार, नाटककार एवं आलोचक दुष्यंत कुमार का जन्म 1931 ईस्वी में बिजनौर, उत्तर प्रदेश में हुआ। इलाहाबाद विश्वविद्यालय से एमए करने के उपरांत आपने कुछ वर्ष आकाशवाणी भोपाल में काम किया। आप बाद में मध्य प्रदेश भाषा विभाग भोपाल से जुड़े, जहां आप सहसंचालक के रूप में कार्य करते रहे। आपको नई कविता का कवि माना जाता है। आपने अपने लेखन के अंतिम दौर में गज़ल को अपनाया। इस विधा में आपने नए आयाम स्थापित किए, जिसमें आपको बहुत प्रसिद्धि मिली। आपकी मृत्यु 1975 ईस्वी में हुई। तो कवि दुष्यंत कुमार कवि, गीतकार, उपन्यासकार, नाटककार भी है। दुष्यंत कुमार जी का जन्म 1931 ईस्वी में बिजनौर, उत्तर प्रदेश में हुआ। इलाहाबाद विश्वविद्यालय से एमए कंप्लीट करने के बाद इन्होंने कुछ वर्ष आकाशवाणी भोपाल में काम किया। उसके बाद में मध्य प्रदेश भाषा विभाग भोपाल से जुड़े, जहां यह सं सह संचालक के रूप में कार्य करते रहे। इनको नई कविता का कवि माना जाता है। इन्होंने अपने लेखन के अंतिम दौर में गज़ल को अपनाया। इनकी मृत्यु 1975 ईस्वी में हुई। आपकी रचनाएं काव्य सूर्य का स्वागत, आवाज़ों के घेरे, जलते हुए वन का वसंत, एक कंठ विषपाई, काव्य नाटक, साए में धूप, गज़ल संग्रह, उपन्यास छोटे छोटे सवाल, दोहरी जिंदगी, आंगन में एक वृक्ष, नाटक और मसीहा मर मर गया, एकांकी मन के कोण। तो ये इनकी रचनाएं थी। अब कविता गज़ल का आशय पढ़ते हैं। प्रस्तुत गज़ल हो गई है पीर पर्वत सी साए में धूप गज़ल संग्रह से ली गई है। यह गज़ल देशवासियों को जागरण का संदेश देती है। तो ये जो कविता है हो गई है पीर पर्वत सी, ये साए में धूप गज़ल संग्रह से ली गई है। ये गज़ल देशवासियों को जागरण का संदेश देती है। चलिए अब कविता गज़ल का भावार्थ पढ़ते हैं। हो गई है पीर पर्वत सी पिघलनी चाहिए, इस हिमालय से कोई गंगा निकलनी चाहिए। भावार्थ, कवि दुष्यंत कुमार के अनुसार समाज में कई प्रकार की विसंगतियाँ देखने को मिलती है। मनुष्य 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 से ईर्ष्या घृणा करते रहने से पीड़ाएं पर्वत के समान फैल गई है। इसे पिघलना चाहिए, हिमालय से गंगा को निकलना चाहिए। तो यह कवि कहते, कवि दुष्यंत कुमार कहते हैं कि समाज में कई प्रकार के विसंगतियाँ देखने को मिलती है। मनुष्य मनुष्य से जलता है, मनुष्य मनुष्य के सफलता से जलता है और ये सब चीज़ें इस कदर फैल गई है कि बहुत बड़ा पर्वत बन गया है ये आजकल तो। इसे पिघलना चाहिए, हिमालय से गंगा को निकलना चाहिए। आज यह दीवार पर्दों की तरह हिलने लगी, शर्त लेकिन थी कि ये बुनियाद हिलनी चाहिए। भावार्थ, आज ये दीवार ऐसे हिल रही है मानो खिड़कियों व दरवाज़ों के लगे हुए पर्दे हिल रहे हैं। वास्तव में होना यह है कि संपूर्ण बुनियाद ही हिल जाए ताकि फिर से कुछ नया निर्माण किया जा सके। ऐसी शर्त रख रहे हैं कि परिवर्तन की चाह है। तो यहाँ कवि कह रहे हैं कि दीवार ऐसी हिल रही है मानो खिड़कियाँ और दरवाज़ों से लगे हुए पर्दे हिल रहे हैं। वास्तव में होना ये कि होना ये है कि संपूर्ण बुनियाद ही हिल जाए ताकि फिर से कुछ नया निर्माण किया जा सके। ऐसी शर्त रख रहे हैं कि परिवर्तन, कुछ बदलाव की चाह है। हर सड़क पर, हर गली में, हर नगर, हर गांव में हाथ लहराते हुए हर लाश चलनी चाहिए। भावार्थ, हर सड़क पर, हर गली में, हर नगर तथा गांव में हाथ लहराते हुए हर लाश चलनी चाहिए। यहाँ कवि कह रहे हैं कि हर सड़क, हर गली में, हर नगर में और हर गांव में हाथ लहराते हुए लाश चलनी चाहिए। सिर्फ हंगामा खड़ा करना मेरा मकसद नहीं, मेरी कोशिश है कि ये सूरत बदलनी चाहिए। भावार्थ, समाज को यदि बदलना है तो केवल आवाज़ देने या घोषण घोषणा करने से कुछ होगा नहीं। कवि का अटूट विश्वास है कि सिर्फ हंगामा करना उनका उद्देश्य नहीं है, बल्कि पूरी कोशिश रहेगी कि सूरत ही बदल दी जाए। तात्पर्य यह है कि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, उसके लिए जन जागृति अति आवश्यक है। तो यहाँ कवि कह रहे हैं कि समाज को यदि बदलना है तो केवल आवाज़ देना या घोषणा करने से कुछ होगा नहीं। कवि का अटूट विश्वास है कि सिर्फ हंगामा करने उन हंगामा करना उनका उद्देश्य नहीं है, बल्कि पूरी कोशिश रहेगी कि सूरत ही बदल दी जाए। तात्पर्य यह है कि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, उसके लिए जन जागृति अति अति आवश्यक है।
मेरे सीने में नहीं तो तेरे सीने में सही, हो कहीं भी आग लेकिन आग जलनी चाहिए। कवि अंत में जागृत करते हुए कहते हैं कि मेरे सीने में नहीं तो तेरे सीने में ही सही, आग होनी चाहिए, लेकिन वह आग सदा जलती रहनी चाहिए। तो यहाँ कवि कह रहे हैं कि कुछ बदलाव लाने के लिए, कुछ सही बदलाव लाने के लिए आ, मेरे सीने में या तेरे सीने में आग जलनी चाहिए, आग होनी चाहिए, लेकिन वह आग सदा जलती रहनी चाहिए। कवि ने बहुत ही अच्छे तरीके से, सुंदर तरीके से देशवासियों को जागरण का संदेश इस कविता गज़ल द्वारा दिया है। धन्यवाद। Like, share and subscribe.